जैमा तती जैमा कमख्या कमख्ये वर्दे देवी नीट थवासनी कमदेवी जगतमाता योनी मुद्रे नमस्तुते कामख्ये काम संपन्ये कामेश्वरी हर्पिये काम नाम देही में नुक्तर कामेश्वरी नमस्तुते काम दे काम रुपस्ते सुबगे सुर्शेविचे करोमी दर्शिवी उसर कामार सुद्धिये ओम महेशानी महामाए चामुंडे मुंडमालीनी आयू आरुग एश्वर जेही मेदेवी परमेश्वरी ओम जैन्ती मंगला काली भद्र काली कपालीनी दुर्गा छमा शिवा धात्री स्वाहा सदा नमस्तु दे ओम सर्मंगल मंगल ये शीवे सर्वा साधी के चरने तरंबके गोरी नारायनी नमस्तु दे दुर्गती नाशिनी दुर्गा जै जै कालवी नाशिनी काली जै जै उमारमा ब्रह्मानी जै जै सीता राधा रुकमनी जै जै महालक्ष्मी नमस्तुब्यम नमस्तुब्यम सुदेश्वरी हरी ब्रिये नमस्तुब्यम नमस्तुब्यम जयानी दी ओम हम शम नम गम भम सम खम महाकाल मेरवाइन महा बुद्ग्रह किसी मनुश्य का बुद्ध ग्रह उच्च का होता है किसी का नीच का होता है और अधिकांश्त बुद्ध सूर्य के साथ बेठा हुआ होता है तो क्या क्या असर होता है जिंदगी में बुद्ध ग्रह वाले मनुश्य को किस पकार की परेशानी जहनना होती और क्या जिंदगी में अच्छा होता है जोतिश शास्त्र में बुद्ध देवताओं का संदेश वाहके आप ग्रह नक्षत्रों के बारे में समझने का प्रयास करिए ये आपकी जिंदगी में बहुत इंपार्टेन डोल आदा करता है हमारी ये पूरी जिंदगी ग्रहों के उपर आधारी थे यदि नव ग्रह में से आपके अधिकांश तर ग्रह अच्छे हैं तो आपकी जिंदगी बहुत अच्छे से गुजरेगी और यदि आपकी जन्द पत्रिका के अनुसार जादा तर गरह खराब हैं तो आपके जीवन में बहुत संगर्ष होता है तो बुद गरह जो होता है यहां जोती शास्त में देवताओं का संदेश वाहक का काम करता है बुद सूरी के निकटतम ग्रह है, सुरी के साथ अधिकांस्तर जन्न पत्रिका में देखने को मिलता है बारती परंपरा में बुद्ध ग्रह को बुद्धी का प्रदाता कहा गया है यानि बुद्ध अच्छा है यानि बुद्धी अच्छी होगी बुद ग्रह के लक्षन की बात करें तो यह व्यक्ति में बुद्धी देता है विवेक देता है हाजिर जबाबी देता है और हाथ से विनोत का प्रतिलिद्ध भी करता है यह एक शुब ग्रह है लेकिन कुछ इस्तितियों में बुद्ध अशुब ग्रह में बदल सकता है बुद्ध एक तरीके से कम्प्निकेशन ग्रह है यह व्यापार, वानीज, कामर्स, खाते, बेंकिंग, मोबाइल, नेट वर्किंग कम्प्यूटर आदिस से संबंदिछ छेतों का प्रतिक है एक मजबूत बूद इन शेतों में सफलता अवश्श दिलाता है तो पहले यह पता करने कि क्या आपका बुद्ध अच्छा है तो आप इस लाइन में जा सकते हैं और इस लाइन में आपको अवश्श सफलता मिलेगी जैसे बुद्ध ग्रह जी अच्छा है बुद्ध से सम्मंदित क्या क्या हो सकता है बुद्ध ग्रह जो है बुद्धी अच्छी देता है चतुर्ता, वानी, शिक्षा, गणीत, लेखन, तर्क वितर्क, नत्य नाटक मामा, मित्र, गला, ना, कान, फेपड़े, आवाज, जोति, शुग्यान, व्यापारादी का काडग्र है शक्ति-शाली बुद्ध के क्या-क्या प्रभा हो सकते है एक शक्ति-शाली बुद्ध आपके जीवन के उप्युक्त छेत्रों में सफलता का प्रती के जो मैंने उपर बताए है ताकतवर बुद्ध वाले लोग तेज दिमार्ट के होते है उनकी सोचने की शक्ति बहुत अच्छी होती है लेकिन इनकी एक समस्य यह होती है कि चिन्ता और अनिश्चित्ता से प्रभावित होते है बुद्ध एक दोहरी प्रकृती का ग्रह है बुद्ध ग्रह जोतिश में दो राशी याने चिन अर्थात कन्या राशी और मिथुन राशी पर अपना नियंतन रखता है हाथ, कान, फेपड़े, तंत्रीका, तंत्र, तचा यह बुद्ध से प्रभावित होते है बुद्ध तर्ग को दर्शाता है और जो लोग जिनकी कुंडली में बुद्ध एक मजबूत इस्तिती में होता है वे समझधार होते हैं तर्ग वितर्ग करते हैं और बहुत अच्छे से करते हैं और बेहद अच्छी विशलेशनात्मक छमता वाले होते हैं बुद्ध वाले मनुश्य के पास में तेज सोच होती है और परन्तु जन्म जात, चिंता और अजिवेक भी है बुद्ध तर्क में विश्वास करता है शोद करताओं ने भी अपने घातक चाट में मजबूत बुद्ध होता है बुद्ध के व्यक्तित के दो प्रकार हो सकते हैं कद उंचा हो सकता है, चेहरा लंबा हो सकता है मस्तिस्क जो होता है वो विशाल होता है और दूसरे प्रकार के माध्यम में कद, हाथ, लंबे, पेट पतला, कमर मोटी, रंग, साधान गोरा और लाल गोरा होता है और यदि किसी का बुद्ध बहुत कमजोर है तो उसके लक्षन मैं पुना बोल रहा हूँ कि क्रपया आप सब लोग अपनी अपनी कुंडली में छे करें कि कौन सा ग्रह अच्छा है, मजबूत है, और कौन सा ग्रह कमजोर है हम आपको यहाँ पर पूरे नव ग्रह से सम्मंदित अच्छा है तो उसके लक्षन बताएंगे और यदि कमजोर है तो उसके लक्षन बताएंगे उसके इसाथ से आप उसका इलाज करना अभी से प्राडंब कर दे कमजोर बुद यदि होता है तो उसके क्या प्रभा होता है कुली में बुद दुर्शित होने पर पागलपन दोड़े पढ़ना मस्तिस के रोग होते है बुद अच्छे इस्ति होते हो भी अगर यदि मंगल दुर्शित हो तो तचा रोग भी होता है चेचक की बिमारी हो सकती है कुजली की बिमारी हो सकती है फोड़े फुनसी की बिमारी हो सकती है कोड़ हो सकता है इस प्रकारिया बुद्ध की वज़े से होता है कमजोर बुद्ध के व्यक्ति की आखे बड़ी लेकिन उग्र होती है और बुद्ध कमजोर वाला व्यक्ति बहुत कम बोलता है और बुलेगा भी तबी जब फायदा होगा अन्यता नहीं बोलता है और बुद्ध कमजोर वाले व्यक्ति अपनी बाते किसी को नहीं बताता है बुद्ध कमजोर वाले व्यक्ति क्रोधी और जगरालू भी होते हैं किसी की बात न मानने वाले होते हैं जीवन में इस्थिता नहीं होती है और इनसे कभी भी बुद्ध कमजोर वाले मनुश्य को के साथ में पेसे का व्यवहान नहीं करना चाहिए अन्य था बुद्ध कमजोर वाला व्यक्ति पेसा खा जाएगा मन्याने कि बुद्ध कमजोर वाले मनुश्य को रिन नहीं देना चाहिए बुद्ध से संबंदित व्यापार व्यावसा है कौन-कौन सा करना चाहिए अब हम आपको बताने जा रहे हैं जैसा कि पेले बता चुका हूँ मैं कि जो तीशी गर्णा हो गई टेली फोन हो गया, टेली ग्राम हो गया न्यूज रिपोर्टर हो गया क्योंकि संदेश वहाग का काम करता है तो मीडिया व्यक्ती होगे, गणी तग्ये होगे चार्टर अकाउंटेंट होगे, वकील होगे, दीलर होगे दलाल होगे, व्यापारी होगे ये कुंडली में देखा जाता है सफल कलाकार भी हो सकता है मुर्तिकार भी हो सकता है और क्रविक्र का काम बुद्ध बहुत अच्छे से करता है और बुद्ध को अच्छा करने के लिए ओम ब्राम ब्रीम ब्रोम से बुधाय नमह इसके जब करते रेना चाहिए बुद्धवार का वरत उपवास रखना चाहिए श्री गणेश जी की पूझा करना चाहिए और दुर्वांकुर और काले तिल को मिला करके हवन करना चाहिए और जली बुद्ध कमजोर है आपका तो बुद्धी के दाता, बुद्धी के प्रदाता श्री गनेश जी को इस्ट बना करके उनकी पूजा करें ताकि आपका बुद्ध अच्छा हो सके गनेश अर्थव शिश का पाठ करना चाहिए ताकि बुद्ध अच्छा हो सके जैमाता दी, जैमा कमक्या कमक्खे वर्दे देवी नील परतवास नीतम देवी जगत माता योनी मुदरे नमस्तुते कमक्खे काम संपन्ने कामेश्वरी हर प्रिये काम नाम देही में नित्यम कामेश्वरी नमस्तुते ओम ब्राम डिंभॉम सबुधाय नमह और नव ग्रह मंत्र अवश्च चप करना चाहिए ओम ब्रम्ह मुरारी तिपुरांतकारी भानु शशी भूमी सुतो बुदश्य गुरुष्च शुक्र शनी राहु केतवे सर्वे ग्रहा शान्ती कराभवंदू ये वाला जो मंत्र है इस मंत्र का जाप जादा से जादा करना चाहिए मनुश्य को एक माला दो माला पांच माला या कम से कम आदा घंटा अवश्य इस मंत्र का रोजाना जप करे और अज़ी हो सके तो रोजाना घर में अग्नी होत्र करे अगनी होत्र का मतलब होता है गाय के सूखे गोबर को जला करके उसके उपर घी शकर काले तिल से हवन करें अब आप कहेंगे मुझे हवन करते नहीं आता है तो कुछ नहीं करना है जो पंच देव हमारे इसमें बताए गए है उन बंच देव का शुरू में नाम ले ले और जिसका हवन करना हो उस मंत्र को कंटिन्यू लगातार हवन करते रहे कम से कम 27 आउती अवश्च दे इससे आगे जितनी इच्छा हों आपके उतनी देते रहे निश्चित तोर से आपके एक ग्रह जो नकारात्मक आपको इफेक्ट दे रहे हैं वर धनात्मक इफेक्ट देने लगेंगे ओम ब्रम्मा मुरारिति पुरांतकारी भानु शशी भूमी सुतो बदश्य गुरुष शुक्र शनी राहु केतवे सरवे ग्रहा शान्ती करा भवन्तू इस प्रकार से इस मंत्र को बोल करके अपने नव ग्रह को आप शान्त कर सकते हो किसी पंडे पुजारी की आवशक्ता नहीं होती है किसी भगत की आवशक्ता नहीं होती है किसी तांत्रिक की आवशिक्ता नहीं होती केल आपको एक दो बार अच्छे अनुभवी जोतिशी व्रद्व्यक्ति के पास जा करके ये पता करने कि आपका कौन-कौन सा ग्रह कमजोर है और कौन-कौन सा ग्रह अच्छा है मा भगवती जगत जन्नी आद्शक्ति भवानी अलहादी नी शक्ति कस्त निवारी नी दुख निवारी नी वैशास और मर्दनी चंड मुंड़नासी नी सेहवाही नी आपका कल्यान करें